केंद्र सरकार के आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय द्वारा आयोजित intercity फ्रीडम टू वॉक एंड साइकिल अभियान के तहत नागपुर में चलने और साइकिल चलाने के लिए सबसे अधिक पंजीकरण हुए हैं। यह शहर के लिए गौरव की बात है। इसके लिए महापौर दयाशंकर तिवारी, नगर आयुक्त राधाकृष्णन बी और स्मार्ट सिटी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी श्रीमती भुवनेश्वरी एस ने नागपुर के सभी लोगों को बधाई और धन्यवाद दिया।
Nagpur smart and sustainable city development corporation limited और नागपुर नगर निगम ने भारतीय स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर नागरिकों से अभियान में भाग लेने और अधिक से अधिक पंजीकरण करने की अपील की थी। केंद्रीय आवास और नागरिक मामलों के मंत्रालय के निर्देशानुसार साइकिल चलाने और पैदल चलने को बढ़ावा देने के लिए 1 से 26 जनवरी 2022 तक intercity फ्रीडम टू वॉक and cycle campaign का आयोजन किया गया था। अभियान का उद्देश्य साइकिल चलाने और पैदल चलने के लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाना, नागरिकों को अपने बेहतर स्वास्थ्य के लिए साइकिल चलाने और चलने के लिए प्रोत्साहित करना और प्रदूषण को कम करना, साथ ही शहर में हरित परिवहन को बढ़ावा देना है। Nagpur smart and sustainable city development corporation limited ने नागरिकों को साइकिल चलाने और चलने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए 1 से 26 जनवरी 2022 तक एक विशेष अभियान शुरू किया। प्रणीता उमरेडकर, महाप्रबंधक पर्यावरण विभाग, नागपुर स्मार्ट सिटी द्वारा प्रस्तुत किया गया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोर के साथ अभिषेक पान से BCN news nagpur.